कैसा होगा जब माइन्ट्राफ्ट की सबसे ज्यादा पॉपुलर SMP हीरो प्राइन SMP को हुबा हूँ कॉपी करके बना दिया जाए भाई साइ सुन्गरों आप एक बंद ने हुबा हूँ कॉपी करके नकली हीरो प्राइन SMP बना दी और ये वही बंदा है जिसने टेक्नो गेमर्स का कासल भी बिल्कुल हूबा हूँ कॉपी करके बना दिया था और ये चीज़ तो मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में दिखाया था वेल लोगों को मानना है कि ये वाली नकली हीरो प्राइन SMP बहुत ज्यादा हॉंटिड है तो आज मैं खुद जाऊंगा इस SMP के अंदर और देखते कि हमारे साथ भी हॉंटिड चीज़े होंगी या ये सब बाते भी बिल्कुल अंद विश्वाश है तो ये मैं आ चुका हूँ हीरो प्राइन SMP के अंदर और देखके भाई बिल्कुल पता नहीं चल रहा है कॉपी करने की भी हद होती है एक्जेक्ट एक एक चीज कॉपी करके बना रखी है यहाँ पर लेकिन नोटिस करने वाली बात है यहाँ पर कुछ भी डरावना से नहीं लग रहा है मस तरीके से मैं एक्स्प्लोर कर सकता हूँ लेकिन पता क्या मैं इतनी जल्दी खुश नहीं हो सकता क्या पता कुछी देर बाद हॉंटेड वाली बात हैं सच हो जाए खेर यह सब छोड़ो भाई आप खुपसूरती के नजारे लोग क्या तगडी तरीके से कॉप्पी मार रखा है पूरा वर्ड वेल जरा यह देखो यह हमारा हीरो प्राइन का बड़ा सा टावर और इसको तो यादी होगा ना आपको यह है बिक्ट्सू की कुटिया बड़ी सी एसमपी में छोटी सी हट बना रखी है एंड उपर उड़ता हो हमारा फ्लीट भाई का आईलेंड भी है मतलब एक चीज बिल्गुल सेम है आपर तो एक काम करते हैं जो यह हीरो प्राइन का बड़ा सा टावर है ना इसके अंदर चलते हैं थोड़ी बहुत लूट अपने साथ रख लेते हैं ताकि हो हमारे आगे जाके हेल्प करें ओके भाई सीडिया चड़ते चड़ते मैं फाइनली टॉप फ्लोर पे आ चुका हूं लेकिन यार यहां की चेस्ट आदे से जादा तो खाली पड़ी है यह तो यह भी खा काम तो आए खेर मजाक बहुत हो गया सीधा चलांग मारके हमारे ग्राउंड फ्लोर पे चलते हैं और इस टाइम ने यार मैं को कसम से बहुत भूग लग रही है मेरा ज़रा हॉट बार देखो भाई फाइनली मैं इतना ज्यादा ढूंडा हर किसी के घर में किसी के घर में ख लगाने वाला हूं ताकि होरर चीजे मेरे कैमरा में रिकॉर्ड हो जाएं क्यूंकि यार यह इतनी ज्यादा बड़ी SMP है मैं कहां कहां क्लिव ढूंडता रहूंगा तो एक कैमरे को यहां पर लगा देते हैं ताकि सामने का व्यू आ जाए और एक कैमरा हम जश्ट यहां इ हम अपडेटिड रहें और इस टाइम पर मेरे पास अभी एक कैमरा भच रहा है वेल इसको हम कभी बाद में यूज करेंगे जहां पर हमको जरूरत लगीगी और इस टाइम पर जो यह स्क्रीन मेरे हाथ में है ना इससे मैं इसली देख सकता हूं हर कैमरा को कहां पर क्या हो है यह में को पता रहेगा तो कैमरा लगाने के बाद भी अभी मेरा काम कमप्लीट नहीं हुआ है मैं जाने वालों स्म्पी की सबसे उची जगा पर तो मैं अपने टुक्टुक को लेकर यहां पर आ चुका हूं और मैं जाने वालों फ्लीट भाई के आइलेंड के उपर प्लीट भाई के बड़े प्यारे-प्यारे से क्यूट पैट्स बैठ हुए हैं खेर इनको छोड़ो मैं अपना रेंडर डिस्टेंस बढ़ाता हूं और इस स्पाइग्लास की मदद से स्मपी के हरे कोने को चेक करता हूं अगर कुछ भी गड़बड होगी तो मैं को यहां से जरूर दिख जाएगा तो मैं अपने स्पाइग्लास की मदद से हरे कोने को चेक कर रहा था एंड फाइनली में को एक ऐसी अजीब सी चीज दिखती है जो मैंने आस से पहले स्मपी में कभी नहीं देखी थी जरा दिहान से देखो उस पहड की नीचे दो ट्रैप डोर जैसा कुछ बना हुआ है और जहां तक मेरे को याद है किसी ने भी हीरो प्राइन सेमपी में ये चीज नी बनाई थी तो मैं बिना देरी करें उपर आइलेंड से नीचे पानी में छलाग मार देता हूं क्योंकि भाई में को जल्दी से उस ट्रैप डोर के पास जाना है और देखन इस चीज को देखके जो मेरे दिमाग में पहली चीज आई है वो ये कि भाई यहाँ पर जादू टोना हो रहा है क्या यहाँ पर हमारी स्टीव का हैड़ पड़ा है स्केलटन का हैड़ पड़ा है और तो और यहाँ पर बीच में कैम फाइर भी है जो इस टाइम पर भुझ चुका है लुटवली गाइज I have no clue प्लीज मेरे को नीचे कमेंट में बता ना कि हीरोब्राइन SMP में किसी यूट्योबर ने ऐसी चीज़ बनाई थी क्या क्योंकि में को तो बिल्कुल याद नहीं है लेकिन मैं तो यह सोच रहा हूं कि इस रूम के अंदर कोई भला जादू टोना करेगा ही क्यों और मेरे को जहां तक पता है हीरोब्राइन SMP में ऐसा किसी ने नहीं बनाया तो मैं फटाक से वापस इस टनल से बाहर निकलता हूं और मेरे दिमाग में एक आइडिया आता है जो मेरे पास ही कैमरा बचाओ है ना मैं यह लीव्स को तोड़के य हीरोब्राइन के टावर के अंदर चले जाता हूं और मैं यहां पर रात का वेट करने वाला हूं देखते हैं कि जो मैंने इतने सारे कैमराज लगा है उनमें कुछ रिकॉर्ड होगा भी अभी पता ही चल जाएगा कुछ देर बाद तो यहां पर हमारा सूरस ढल चुका है औ को हर कैमरे में आसपास का बाहूल बिल्कुल नॉर्मल है लेकिन जैसे ही मैं नमबर टैन वाले कैमरे को क्लिक करता हूं में को कुछ अलग सी चीज दिखती है जहां पर दुफैर को हमने जादू टोने वाली चीज़े देखी ती इस ट्रैपडूर वाले गड़े में वहां स हम इस वाले गड़े के पास आ चुके हैं और जैसी मैं अंदर जाता हूं भाई मैं हिरान हो जाता हूं यह कैमपफायर खुद पर खुद कैसे जल गई क्योंकि मेरे को अच्छे से याद है दुफैर के टाइम यह कैमपफायर बिल्कुल भुजी बढ़ी थी और इस टाइम यह खुद पर खुद लाइट अप हो चुकी है या तो ऐसा भी हो सकता है किसीने इसको लाइट अप करा है भाई कुछ भी हो सकता है एंड मैं यह चीजे समझने की कोशिश करी रहा था तबी भाई एकदम से बिजली गिरने की आवाज आती है और मैं यह सोचता हूं बिना हीरो ब्राइन की होने पर बनता है एंड तभी एकदम से स्ट्रक्चर के उपर लाइटनिंग बोल्ट गिरती है भाई यहां पर कुस्तो कुछ गड़बर जरूर है तो मैं अपने टुक टुक पर बैट कर जल्दी से उस कैमरे के पास जाता हूं और जैसी मैं पहुचता हूं मुझको वो स्ट्रक्चर मिल जाता है जो मैंने कैमरे के अंदर देखा था एंड गाइस जिसको नहीं पता मैं उसको बता दूँ यह स्ट्रक्चर जब बनता है जब आसपास हीरो ब्राइन होता है वेल इस टाइम पर मैं बहुत ज्यादा कंफ्यूज था और तभी मेरे को ए आसपास वाले स्केलेटन थे उन्होंने मेरे पर अटैक करना शुरू कर दिया था और तभी मेरे को एक और स्केलेटन दिखता है जिसकी बहुत बुरा अटैक कर रहे थे तो मैं फटाक से अपने टुक टुक पर बैठता हूं और जल्दी से अपने सेफ टावर के अंदर पता लगता है कि टावर की जमीन ही गायब हो चुकी है दो तिन सेकिंड के लिए मैं हापर सोच में पर जाता हूं कि ऐसा पॉसिबल भी कैसे पूरे टावर की जमीन गायब पड़ी है और पिर मेरा गेम थोड़ा बहुत ग्लिच होने लग जाता है और जैसी मैं पीछे पूरा मौसम खराब हो चुका है और भाई आसपास बिजलियां भी कड़करी हैं और तभी एकदम से मेरा गेम क्रैश हो जाता है लिटरली भाई ये वर्ड तो बहुत ज्यादा धरावना निकला